नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका shikshaclasses में। देखिए, स्टार्टिंग में मैं आपको बता दूं कि ETHICS थोड़ा सा बोरिंग लगता है, लेकिन आप जैसे ही इसमें इंटरेस्ट लेने लगते हैं तो मैं इस बात की पूरी गारंटी लेता हूं, पूरा विश्वास दिलाता हूं कि ETHICS से इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट कुछ भी नहीं है। आप एक बार इसमें इंटरेस्ट लीजिए, ठीक है। तो दूसरा प्रश्न ये है कि क्या ETHICS केवल UPSC या PCS वाले लोगों को ही पढ़ना चाहिए जो तैयारी कर रहे हैं? देखिए, मेरा मानना पर्सनली रूप से मैं यही कहूँगा कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। ETHICS सबको पढ़ना चाहिए, क्योंकि ETHICS एक वे ऑफ लाइफ है, जीवन जीने का तरीका सिखाता है हमें, ठीक है। हमें सिखाता है क्या एथिकल है, क्या अनएथिकल है, ठीक है। हमें डिसीजन मेकिंग, इमोशनल इंटेलिजेंस सिखाता है कि अगर आप इमोशंस में हो तो आपको कैसे बुद्धिमत्ता का प्रयोग करना है। बहुत सारी चीज़ें हमें सिखाता है, हमें सही गलत के बीच में डिफरेंस करना सिखाता है, हमें सिखाता है कि अगर कहीं आप दोहराए पे खड़े हुए हो कि आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हो कि मैं किस तरफ जाऊं, तो हमें सही रास्ता दिखाता है कि ये रास्ता आपके लिए ज़्यादा परफेक्ट है। तो ETHICS मेरे हिसाब से तो हर किसी के लिए बेहद ही कंपलसरी है, हर किसी को पढ़ना चाहिए। तो देखिए, आज से हम अपना जो कोर सिलेबस है उसमें एंटर करते हैं। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे ETHICS से कि ETHICS है क्या। देखिए, ETHICS के दोनों नज़रिए से हम देखेंगे, फिलॉसफी दर्शन के नज़रिए से तथा सोशियोलॉजी समाजशास्त्र के नज़रिए से। देखिए, ETHICS का दोनों ही नज़रियों में, दोनों ही दर्शनों में, दोनों ही अलग-अलग विषयों में अलग-अलग अर्थ लिया गया है।
तो देखिए, जो फिलॉसफी पढ़ने वाले होते हैं उनको हम बोलते हैं फिलोसफर्स। फिलोसफर एक बहुत ही गहरी गूढ़ सोच वाले होते हैं, जो बहुत ही एकदम बेसिक प्रश्न से अपनी शुरुआत करते हैं और उसकी जड़ तक पहुंचते हैं। बिल्कुल शुरुआत बेसिक से करेंगे एकदम। जैसे कुछ लोग ईश्वर को मानते हैं, वो प्रश्न करेंगे ईश्वर कहाँ है, ईश्वर क्या है, तो इंसान मतलब उत्तर नहीं दे पाता उनका, लेकिन वो उसी की खोज में आगे जाते हैं। तो देखिए, इसकी तीन ब्रांचेस हैं और तीनों ब्रांच में जो ETHICS है, जो फिलॉसफी है, फिलॉसफी में ETHICS को अलग-अलग तरीके से डिफाइन किया गया है। जैसे एपिस्टेमोलॉजी है, दूसरा है मेटाफिजिक्स और तीसरा है ETHICS. एपिस्टेमोलॉजी का मतलब है ईश्वर मीमांसा, सॉरी मेटाफिजिक्स का मतलब है ईश्वर मीमांसा और एपिस्टेमोलॉजी का मतलब है ज्ञान मीमांसा। यहाँ पे ये जो ETHICS है इसका मतलब लिया गया है नीति शास्त्र से, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मेटाफिजिक्स के ऊपर। देखिए, मेटाफिजिक्स वाले जो लोग होते हैं वो तीन चीज़ों को केंद्र में रखते हैं। उनकी सारी की सारी डिस्कशन इन्हीं तीन चीज़ों पे आके ख़त्म होती है। सबसे पहला है उनका ईश्वर, ईश्वर है या नहीं है, अगर है वो स्त्री है या पुरुष है, उसके कौन-कौन से गुण हैं, क्या वो सर्वव्यापी है, तो अगर है भी तो ईश्वर मतलब दिखता क्यों नहीं है? यहाँ तक तो ठीक है, वो इस पे विचार कर रहे हैं, लेकिन परेशानी देखो वहाँ पे पैदा होती है जब ईश्वर को मानने वाले बहुत मतलब जो धार्मिक होते हैं लोग और जो मेटाफिजिक्स में रिसर्च करते हैं, जो मेटाफिजिक्स पे अपना ईश्वर के ऊपर अपना पूरा जीवन मतलब उनकी रिसर्च कर रहे हैं कि आखिर है क्या, उन दोनों के बीच में जब डायलॉग होता है, दोनों लोग बैठ के जब बात करते हैं, तो देखिए कहीं ना कहीं जो मेटाफिजिक्स वाले हैं, जो फिलोसफर्स हैं, दार्शनिक लोग जो होते हैं, कहीं ना कहीं जो धार्मिक लोग हैं उनसे इस तरीके के प्रश्न करते हैं, कहीं ना कहीं वो मौन हो जाते हैं, वो उनके प्रश्नों का उत्तर नहीं दे पाते, ठीक है, और ना ही वो सटीक जवाब किसी के पास मौजूद है कि वो फिलोसफर को शांत कर सके, किसी भी दार्शनिक को शांत कर सके। तो पहला उनका जो केंद्र होता है वो होता है ईश्वर। दूसरा है उनका जिस पे वो अपना सारा फोकस रखते हैं वो है स्पिरिट, मतलब कि आत्मा। आत्मा देखिए सबसे पहली बात तो यही आती है कि आत्मा है या नहीं है। तो देखिए किस धार्मिक लोगों का मानना यह है कि जिंदा शरीर के अंदर आत्मा होती है और मर जाती, इंसान का शरीर जब मर जाता है तो उसमें से आत्मा निकल जाती है, उसी को मृत शरीर बोल देते हैं। लेकिन परेशानी इसमें भी वहीं पे है कि जब ईश्वर को मानने वाले या आत्मा को मानने वाले और फिलोसफर जो होते हैं उनके बीच में जब डायलॉग होता है और दोनों के ही तर्क बहुत ही स्ट्रांग होते हैं, फिलोसफर के स्ट्रांग अपने आधार पे आप देखेंगे तो बहुत ही स्ट्रांग होंगे और जो उत्तर देने वाले होते हैं उनके तर्क भी स्ट्रांग होते हैं और हम डिसाइड नहीं कर पाते कि आखिर सही कौन सा है, तो परेशानी वहाँ पैदा होती है। इसी के अंदर एक हम आगे पढ़ेंगे कि अंतरात्मा, इसको हम आगे देखेंगे। अब है अगला है जगत, संसार, यूनिवर्स जिसको बोलते हैं। तो इस पे देखिए ये भी इन्हीं का मुख्य तीन बिंदुओं में से मुख्य है जिस पे फोकस करते हैं मेटाफिजिक्स वाले, यूनिवर्स। उसमें भी यही है कि संसार है या है, है या नहीं है। जैसे धार्मिक लोग तो कह देते हैं कि मतलब संसार एक मिथ्या है आदि वक्त आदि आदि, और अगर ये है तो ये किसने बनाया इसको, इसकी क्षमताएं क्या हैं, ये कितना विस्तृत है, कहाँ तक फैला हुआ है, आखिर मतलब जगत है क्या। तो यही सारा का सारा फोकस होता है मेटाफिजिक्स वालों का, ठीक है। अब अब देखिए कोई दार्शनिक आदमी होता है ना, वो मतलब एक उच्च लेवल पे बहुत ही अलग स्तर पे जाके सोचता है, वो किसी भी सामान्य आदमी के बस की बात तो बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। और अगर ऐसा कहा जाए कि ये क्या है, तो मैं मेरा मानना है कि ये एक उच्च बौद्धिक क्षमता वाले लोगों के बीच का एक बहुत ही उच्च स्तर का डायलॉग है। इसको सामान्य भाषा में कोई बहुत से लोग उच्च स्तर की गप्प भी बोलते हैं, जैसे टप्प बोलते हैं ना, गप्प होती है, जैसे कि मतलब ऐसे ही कुछ भी फेंक रहे हैं लोग। तो कुछ लोगों का मानना यही है कि ये और कुछ नहीं, बस एक उच्च स्तर की एक गप्प है, ठीक है। अब हमारा दूसरा है एपिस्टेमोलॉजी। देखिए ये हम फिलोसफी की ब्रांचेस देख रहे हैं जिसमें हम बताएंगे ये सारी ETHICS में भी हैं, ये सारा ETHICS का ही भाग है। तो इसमें हम देख रहे हैं कि कौन सी ब्रांच में ETHICS का क्या अर्थ लिया गया है। देखिए मेटाफिजिक्स में ETHICS का ये अर्थ लिया गया है कि गॉड, स्पिरिट और यूनिवर्स।
ठीक है, ईश्वर, आत्मा और जगत, ये क्या है। फिर दूसरा एपिस्टेमोलॉजी। एपिस्टेमोलॉजी में इसका अर्थ लिया गया कि ज्ञान प्राप्त करने का सही तरीका क्या है। एपिस्टेमोलॉजी बताएगी हमें कि ETHICS क्या है। तो एपिस्टेमोलॉजी जो कहेगी कि ETHICS है, वो है ज्ञान प्राप्त करने का सही तरीका कौन सा हो सकता है। जैसे मान के चलो कोई वस्तु है, हमें जैसी दिखती है वो ऐसी बिल्कुल नहीं है। ये एपिस्टेमोलॉजी कहती है कि जो वस्तु जो हमें जैसी दिखती है वो ऐसी बिल्कुल भी नहीं है, बस उसके गुण ऐसे हैं कि वो हमें सिर्फ ऐसी नजर आती है। नहीं समझे आप? मतलब कि या तो उसके गुण हैं जो हम ही देख पा रहे हैं केवल, वो इस तरीके के हैं, जबकि वास्तव में वो ऐसी नहीं है। कहीं ना कहीं वो भ्रम पैदा करती है। जैसे मान के चलो आप सभी लोगों ने जैसे क्लास करते हैं किसी की, तो व्हाइट बोर्ड सामने लगा होता है, तो क्या मतलब वो वास्तव में व्हाइट है या उसमें कुछ डिस्टॉर्शन है जिससे हमें वो व्हाइट नजर आ रहा है? तो वही क्या उसका गुण है व्हाइट होना? तो इन सब के बारे में जैसे मान के चलो, तो व्हाइट बोर्ड को भी व्हाइट नहीं कहते एपिस्टेमोलॉजी वाले, वो कहते हैं कि नहीं, कुछ भी जैसा जो दिख रहा है उसके बारे में कुछ भी मतलब हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ नहीं कहा जा सकता कि ये यही है, बस वो भ्रम है कहीं ना कहीं। जैसे मान के चलो कोई व्हाइट बोर्ड की हम बात करें तो देखिए सबसे पहले उस पर एक प्रकाश पड़ता है, लाइट आती है, लाइट उससे टकरा के रिफ्लेक्ट होती है और हमारी आंख में, आंख की पुतली में एंटर करती है। जो हमारी आंख में सबसे पहले तो लाइट आई, उससे टकराई, और उस वो टकराने के बाद हमारी आंख की तरफ आई तो रास्ते में इतना सारा डिस्ट्रैक्शन था वहाँ पे, ठीक है, कुछ ना कुछ उसकी तरंगों में कुछ ना कुछ थोड़ा सा बदलाव हुआ होगा कहीं ना कहीं। फिर आपके आंख में एंटर किया, आंख में प्रोसेसिंग हुई, उसके बाद दिमाग में गई, दिमाग ने जब पढ़ के बताया कि नहीं नहीं ये वाइट है और ये बोर्ड है, कहीं ना कहीं इन सब के बीच में आंख में भी डिस्टॉर्शन हो सकता है। ब्लैक बोर्ड से, व्हाइट बोर्ड से आपकी आंख तक आने तक का जो रास्ता है उसके बीच में भी डिस्टॉर्शन हो सकता है कुछ ना कुछ। और जब आपके दिमाग ने प्रोसेसिंग की, आंख से लेके दिमाग तक पहुंचने में भी कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम हो सकती है ना। मान के चलो कि कोई इंसान है, वो व्हाइट बोर्ड को अगर देखे जिसको पीलिया है तो उसको बोर्ड थोड़ा सा पीला नजर आएगा, लेकिन वहीं पे अगर मान के चलो कोई क्लास है इसमें चार सौ लोग बैठे हैं और चार सौ को चार सौ लोगों को पीलिया है, तो उन सभी को लोग, उन सभी लोगों को जो व्हाइट बोर्ड है वो पीला नजर आएगा। और अगर लोकतंत्र के आधार पर हम निर्णय करें, वोटिंग कराएं, तो उस बोर्ड को पीला ही माना जाएगा, ना कि व्हाइट माना जाएगा। तो यही है, देखिए, तो इनका कहना यह है कि किसी भी चीज़ के बारे में एपिस्टेमोलॉजी कहती है श्योरिटी के साथ नहीं कहा जा सकता, कहा जा सकता। इसीलिए वे हर, हर वस्तु से पहले, हर किसी भी विचार से पहले वो शायद लगाते हैं कि शायद है, शायद नहीं है। ईश्वर है, उनका मानना है, उनको दोनों के तर्कों को सुनेंगे, धार्मिक लोगों के भी और जो धर्म को ना मानने वाले हैं, जो उस पर रिसर्च करते हैं, जो फिलोसफर होते हैं, दार्शनिक लोगों के भी। तो उनका मानना है कि ईश्वर है, उनसे अगर पूछा जाए तो वो लोग कहेंगे शायद है, शायद नहीं, उनका मानना यही होता है। तो देखिए इनका मुख्य है रिसर्च करना, लेकिन किसी भी चीज़ पे कंक्रीट डिस्कशन, कंक्रीट निर्णय ना देना, अंतिम ये नहीं है उनका, बस हर चीज़ के आगे शायद लगा देना। देखिए अब चलते हैं आगे हम ETHICS. ETHICS क्या है? देखिए ETHICS का यहाँ पे जो अर्थ लिया गया है वो नीति मीमांसा है, जो कि ऊपर की दोनों ब्रांच एपिस्टेमोलॉजी और मेटाफिजिक्स दोनों का ही मिला के एक सम्मिलित रूप है इनका। देखिए ये बात करेगा आपका इसके दो चीज़ों के बारे में। सबसे पहला है आपका साध्य और साधन। ठीक है, आपका साधन क्या है और आपका उद्देश्य क्या है, किसके माध्यम से वो आप प्राप्त करना चाहते हैं। ठीक है, ये दोनों ही ब्रांचों को मिला के जो निकल के आता है वो ETHICS है। इसमें दोनों ब्रांचों का समान रूप से कहीं ना कहीं मिश्रण देखने को मिलता है। ठीक है, भारत की अगर बात करें तो ये साध्य और साधन जो हैं, एक तो होता है उद्देश्य, और उद्देश्य हर किसी का है मोक्ष प्राप्ति। देखो हाँ, अलग-अलग दर्शन में मोक्ष को अलग-अलग नाम से जाना गया है। कहीं पे कैवल्य कहा गया है, ठीक है, कहीं पे इसको ज्ञान, ज्ञान बोल दिया गया है, कहीं पे आनंद, आनंद बोला गया है। लेकिन अंतिम जो बेसिक उद्देश्य है जीवन में हर इंसान का, वो मोक्ष प्राप्ति ही है। ठीक है, हाँ, साधन अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन अंतिम उद्देश्य सभी का मोक्ष प्राप्ति, आनंद प्राप्ति, सुख, अंतिम उद्देश्य सुख ही है। ठीक है, भारत में भी देखिए करीब नौ दर्शन हैं जैसे, उनमें से आठ दर्शन अगर केवल चार वाक को छोड़ दिया जाए तो मोक्ष प्राप्ति के साधन ही बताते हैं सारे के सारे। ठीक है, कोई बस सॉरी, मोक्ष प्राप्ति ही उनका अंतिम उद्देश्य, उद्देश्य है।
तो देखिए इसमें जो मेन है वो यही है कि देखिए अंतिम उद्देश्य आप, आपका मोक्ष प्राप्ति है, लेकिन साधन आपके अलग-अलग हो सकते हैं। जैसे भक्ति, भक्ति हो सकता है, भक्ति के माध्यम से आप मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं, सुख प्राप्त कर सकते हैं, ज्ञान हो सकता है, योग हो सकता है आदि। तो देखिए अगर हम ETHICS का अर्थ फिलॉसफी जो आप देख रहे हैं, इन तीन संदर्भों में अगर हम इसका अर्थ लें कि ETHICS आखिर क्या है, तो ETHICS का सीधा सा उद्देश्य है मोक्ष प्राप्ति, आनंद की प्राप्ति, सुख प्राप्ति। और इन सब के बारे में हम बात करेंगे चैप्टर नंबर फोर में, जो आपका है फिलॉसफी। ठीक है, फिलॉसफी ऑफ ETHICS. तो इस चैप्टर में हम बात करेंगे। तो इस चैप्टर में पहले, पहला जो चैप्टर है उसको हम फिलॉसफी के माध्यम से तो उसका अर्थ नहीं ले सकते, तो हम चलते हैं सोशियोलॉजी के माध्यम से। तो देखिए टॉपिक वन में जो ETHICS का अर्थ लिया गया है उसका मतलब नीति मीमांसा नहीं है, बल्कि उसका मतलब सोशियोलॉजी के हिसाब से एक नैतिक व्यवस्था है। ठीक है, उसका नीति मीमांसा नहीं है, यहाँ पे नैतिक व्यवस्था के रूप में लिया गया है, क्योंकि हम एक ब्यूरोक्रेट बनेंगे या कोई सामान्य जीवन जिएंगे तो हमें नैतिक व्यवस्था कैसी होनी चाहिए उसके बारे में हम पहले चैप्टर में बात करेंगे। ठीक है, तो समाज को नैतिक बनाने के लिए जो कार्य किए जाते हैं, ठीक है, वही नैतिक व्यवस्था है, ठीक है। तो देखिए, Society में सबसे पहले सोशियोलॉजी में हम बात करते हैं Society की। Society क्या है, समाज क्या है। देखिए, सामाजिक व्यवस्था है या व्यवस्थाओं की व्यवस्था है, सिस्टम ऑफ सिस्टम्स है, जिसके चलाने के लिए बहुत सारी उपव्यवस्थाएं कार्य कर रही हैं। ये बहुत सारी उपव्यवस्थाओं से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। तो देखिए, समाज को चलाने के लिए सामाजिक व्यवस्था है जिसको चलाने के लिए बहुत सारी छोटी छोटी उपव्यवस्थाएं कार्य कर रही हैं। ये सिस्टम ऑफ सिस्टम है। तो देखिए, समाज को कंट्रोल करने के लिए, समाज को नियंत्रित करने के लिए, ताकि समाज सुचारू रूप से चला चलता रहे, कोई प्रॉब्लम ना आए पैदा हो, तो उसके लिए दो दो चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं उसको कंट्रोल करने के लिए, जिसको बोलते हैं हम सोशल कंट्रोल, समाज को नियंत्रित कैसे करना है। तो सबसे पहली विधि है वो है SOCIALISATION, समाजीकरण, और दूसरी जो विधि है वो है सोशल कंट्रोल। इसको मतलब अगर आप वैसे बात करें बेसिक टर्म्स में तो अवार्ड मतलब पुरस्कार और दंड का विधान, इसको social sanctions भी कहते हैं। सोशल कंट्रोल को आप दूसरे तरीके से social sanctions भी कह सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं, देखिए सोशल समाज, समाज को नियंत्रित कैसे किया जाता है। देखिए, मान के चलो आप बस में बैठ के कहीं जा रहे हैं, आप आस, आराम से बस में बैठे हुए हैं, आपको कोई डर नहीं है कि पीछे वाला इंसान आप में चाकू मार देगा। आप कहीं क्लास में पढ़ रहे हैं, आप अपने घर में बैठे हुए हैं या आप रास्ते में टहल रहे हैं, आपको कोई डर नहीं होता कि कोई ऐसे चाकू मार के भाग जाएगा या आप में गोली मार देगा। क्यों? क्योंकि देखिए, इस समाज में कुछ बेसिक जो बुनियादी मूल्य हैं उनके ऊपर सहमति बन चुकी है पहले ही कि भाई ऐसा नहीं करना है हमें। कुछ न्यूनतम सार्थक मूल्यों के ऊपर समाज में जब सहमति बन जाती है, वही हो जाते हैं उसके बेसिक नियम, वैल्यूज उस समाज की। तो वो सोशल कंट्रोल एक तो हो गया ये आपका कि पहले ही वो हाँ समाज का समाजीकरण हो चुका है और कुछ जो बहुत कुछ नियम थे जो समाज को कहीं ना कहीं कंट्रोल करके रख सकते थे, उन पे पहले ही सभी लोगों ने आसानी से सहमति जाहिर कर दी है। देखिए, पहले एक विचारक हुआ था हॉब्स, ठीक है। उनका मानना तो ये है कि जब स्टार्टिंग में जब आदमी ने मतलब थोड़ा सोचना समझना शुरुआत किया था, उनके बीच में ऐसी सहमति भी नहीं थी। जब इंसान मतलब एक चार लोग, चार क्या बोलूँ उनको, आदि मानव मानव जो भी है, स्टार्टिंग में इंसान जब बैठता था तो उसको कहीं ना कहीं डर लगा रहता था कि पीछे वाला मेरे ऊपर आक्रमण ना करते। तो शुरुआत में Society ऐसी नहीं थी, समाज ऐसा नहीं था, लेकिन धीरे धीरे समाज डेवलप हुआ तो उसमें कहीं ना कहीं कुछ चीज़ों पे ऐसी सहमति बन गई कि ऐसी किसी पे कोई आक्रमण नहीं कर देगा, ठीक है। तो यही है, वहीं से शुरुआत हुई है। तो शुरुआत में तो कंसेप्ट था कि एवरीवन वाज एवरीवन्स एनिमी, प्रत्येक व्यक्ति प्रत्येक व्यक्ति का दुश्मन है। क्यों? क्योंकि उनको एक दूसरे पे भरोसा ही नहीं था, कोई किसी पे भी आक्रमण कर देता था। बैठे हुए हैं चार लोग, ऐसे ही कुछ भी मन में आया बस भाई लड़ना शुरू कर दिया। लेकिन आज समाज में सहमति बन चुकी है।
अब आगे चलते हैं, देखिए इसको कंट्रोल करने के कौन कौन से तरीके हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे SOCIALISATION. SOCIALISATION का मतलब है सामाजिकरण, किसी इंसान का सामाजिकरण कर देना, मतलब कि किसी परिवेश में, किसी समाज में कोई रह रहा है, वो धीरे धीरे उसमें अपने उसके अनुरूप ढल जाता है, वो होता है SOCIALISATION, उसको एडॉप्ट कर लेना, ये होता है उसका SOCIALISATION की प्रोसेस। मान के चलो कोई बच्चा है, पैदा हुआ, बचपन बच पैदा हुआ छोटा सा, तो सबसे पहले वो बच्चा क्या है आप बताइए इसमें से, सोशल है, अनसोशल है, एंटी सोशल है या asocial है। देखिए बच्चा जब पैदा होता है उसके करीब तीन साल तक उसको कोई जानकारी नहीं होती किसी भी चीज़ की। तो बच्चा पैदा होने के बाद जब तक तीन साल तक उसके अंदर कुछ भी नहीं होता तो वो asocial होता है, मतलब समाज से तटस्थ होता है, उसको समाज की कोई जानकारी नहीं है कि समाज है क्या, क्या नियम है, क्या नहीं है, तो वो asocial होता है। जैसे धीरे धीरे वो समाज में बड़ा होता है, वो धीरे धीरे उसका सामाजिकरण हो जाता है, ठीक है, और वो सोशल हो जाता है। वहीं पे कुछ लोग हैं जो अनसोशल हैं। अनसोशल का मतलब देखो, अनसोशल होना कोई गलत चीज़ नहीं है। अनसोशल का मतलब है कि मेल मिलाप के साथ ना रहना समाज में। वो लोग थोड़े से इंट्रोवर्ट होते हैं, मतलब समाज के साथ इतना ज़्यादा घुल मिल के नहीं रहते जैसे सभी लोग रहते हैं, तो वो लोग होते हैं अनसोशल कहीं ना कहीं। एक होता है फिर एंटी सोशल। एंटी सोशल मतलब कि समाज के विरोध में कार्य करे, मतलब जैसे कि उनको देखा कि लोग खुश हैं, भाई खुश क्यों हैं लोग, बम फोड़ देता हूँ मैं, ठीक है, ऐसे ही लोग निकल रहे हैं ऊपर से ईंट मार दी, चोरी करना, ये सब, ये जो लोग हो जाते हैं जो समाज को नुकसान पहुंचाते हैं कहीं ना कहीं, वो होते हैं आपके एंटी सोशल लोग। और आपके asocial होते हैं पूरी तरीके से समाज से कटे हुए, तटस्थ, मतलब कि उनको पता ही नहीं है अभी समाज है क्या, पूरी तरीके से तटस्थ, कोई विचार ही नहीं है समाज को लेकर उनके बारे, उनके मन में, ठीक है। अनसोशल इंट्रोवर्ट टाइप का होता है थोड़ा सा, मतलब समाज से ज़्यादा इंटरेक्शन नहीं रखता, थोड़ा समाज से दूरी बना के रखता है, मतलब कि हाँ ठीक है। बहुत सारे ऐसे लोग देखे होंगे आपने। एक सोशल होता है, मतलब बहुत ही मेल मिलाप वाला, बहुत ज़्यादा, कहीं पे भी जा रहा है, रास्ते में दो लोग लड़ रहे हैं, भाई बीच में बीच बचाव करने के लिए तैयार हो गया, वो मतलब बहुत ही ज़्यादा सोशल होता है। कहीं रास्ते में जा रहा है, रिश्तेदारी निकाल ली, किसी के भी घर गया, आप कहाँ से हैं, वो हैं, मेरी चाची वहाँ से थी, मेरी फूफी थी, तो मतलब अन्य अन्य तरीकों से वो मतलब बहुत ज़्यादा सोशल हो जाते हैं बहुत सारे लोग। तो ऐसे लोग होते हैं सोशल। तो ये एक तरीका है, ठीक है। अब इस पर हम बात करते हैं कि इंसान का सामाजिकरण कैसे होता है, उसकी प्रक्रिया क्या है सामाजिकरण होने की। देखिए सबसे पहले जो सामाजिकरण में सबसे मुख्य जो सबसे ज़्यादा जिसका हाथ होता है वो है सबसे पहले बच्चा सीखता है माँ से। सबसे ज़्यादा बच्चे पे बचपन में प्रभाव अपनी माँ का होता है, ठीक है। उसके बाद उसका परिवार से सीखता है वो, उसके बाद आता है उसके पड़ोसियों का प्रभाव पड़ता है, उसके स्कूल का जहाँ वो जाता है उसका प्रभाव पड़ेगा, फिर मूवीज़, मार्केट, टीवी, इन सब का उसके सामाजिक जीवन में उसके जितना भी वो मतलब सीखेगा जो कुछ भी, इन सब का प्रभाव होता है। बचपन में देखिए सबसे ज़्यादा माँ का माँ का और फैमिली का, और पड़ोस का। और एक टीनेज में सबसे ज़्यादा होता है प्रभाव उस बच्चे पर स्कूल तथा उसका जो गैंग होता है, जिसको गैंग बोलते हैं, मतलब टीनेजर्स का जब बच्चा होता है उसका एक अपना समूह होता है कॉलोनी के अंदर, सबसे ज़्यादा प्रभाव उसका होता है।
तो देखिए, प्रोसेस ऑफ जो SOCIALISATION है, SOCIALISATION की जो प्रक्रिया है वो इसी तरीके से काम करती है। ठीक है, सबसे पहले माँ से, फिर परिवार, फिर पड़ोस से, स्कूल से, और फिर मार्केट, टीवी, जब बच्चा बाहर निकलने लग जाता है। तो देखिए, सोशल अगर किसी को बनाना है, समाजीकरण अगर किसी व्यक्ति का करना है, तो उसके दो तरीके हैं। समाजीकरण से मतलब आप समझ गए होंगे कि जिस समाज में वो रहता है उसके नियम कानून जो उसमें चलते हैं उनके हिसाब से अपने आप को एडॉप्शन कर लेना, अपने आप को।
अनुकूलित कर लेना कहीं कहीं, मतलब कि जिन परिस्थितियों में इंसान रह रहा है उन परिस्थितियों के हिसाब से अपने आप को ढाल लेना, ठीक है, ढाल लेना है उसको ढलवा देना, यही है SOCIALISATION. अब देखिए, SOCIALISATION जिसका समाजीकरण किसी का करना है तो उसके दो तरीके होते हैं, एक सही तरीका है, एक बहुत ही खराब तरीका है। तो सबसे पहला है, जैसे बात करें तो हम एक्सप्लॉयटेशन, मतलब कि शोषण करना किसी चीज़ का, जैसे दास प्रथा, स्लेवरी, ठीक है। देखिए इसमें क्या होता है कि सामने वाले को पता होता है कि उसका शोषण हो रहा है, उसको मार पीट के उससे काम कराया जा रहा है और कहीं ना कहीं उसके अंदर फिर धीरे धीरे गुस्सा बढ़ने लग जाता है, और गुस्सा बढ़ता है तो एक दिन वो फिर उग्र स्वभाव उसका हो जाता है और वो क्रांति करता है। ऐसी क्रांतियाँ दुनिया में हर जगह हुई है, अमेरिका में। जब शोषण होता है किसी का तो कहीं ना कहीं गुस्सा मन में भरता जाता है और एक दिन फिर क्रांति होती है। जैसे मान के चलो कोई बंधुआ मजदूर है, उसको बहुत सारे लोग जैसे दिल्ली हो गया, कहीं पे बड़े बड़े शहरों में, बॉम्बे हो गया, वहाँ पे क्या है कि बहुत सारे लोग मतलब अपने घर पे एक परमानेंट वो रखते हैं सर्वेंट, ठीक है, उनसे मतलब सारा काम लेते हैं और कहीं ना कहीं उनको प्रताड़ित भी करने हैं कि नहीं तुझे सैलरी नहीं देंगे अगर ये, ये नहीं करेगा, मतलब चौबीस घंटे का मतलब चौबीस घंटे में कम से कम बाईस बाईस घंटे उन लोगों से काम कराते हैं, ठीक है। तो ये मतलब सामने वाले को दिख रहा है कि हाँ मेरा शोषण हो रहा है कहीं ना कहीं, लेकिन फिर भी उसकी मजबूरी है, वो ऐसा करता है। तो ये बहुत ही खराब तरीका है किसी भी इंसान का समाजीकरण करने का। समाजीकरण कैसे कर दिया? देखो, उसको अपने घर की परिस्थितियों के हिसाब से सामने वाला जो मजदूर है, जो उसके घर में सर्वेंट है, उसको अपनी घर की परिस्थितियों के हिसाब से ढाल दिया ना, तो ये तो हुआ मतलब कि वहाँ की परिस्थितियों के हिसाब से उसको ढाल दिया। ये बहुत ही खराब तरीका है शोषण समाजीकरण करने का। दूसरा तरीका है आपका, इसमें क्या होता है कि ये बहुत ही मतलब ज़बरदस्त तरीका है, फाइन आर्ट जिसको बोलते हैं। इसमें क्या है कि सामने वाले को एहसास ही नहीं होता है, इसको पता ही नहीं होता कि उसका आ, मतलब कि शोषण हो रहा है, एक्सप्लॉयटेशन उसमें भी है कहीं ना कहीं, लेकिन उसको महसूस ही नहीं होने देते कि आपका एक्सप्लॉयटेशन होता है, बल्कि उनको ऐसा एहसास दिला दिया जाता है बचपन से इस तरीके की उनको पट्टी पढ़ा दी जाती है, उनको ऐसा महसूस होने लगता है कि कहीं ना कहीं वो गौरवशाली महसूस करते हैं अपने आप को कि नहीं यही मेरा धर्म है, मुझे ऐसा ही करना चाहिए, अगर मैं इस पथ से हट जाऊंगा तो मैं कहीं ना कहीं विधर्मी हो जाऊंगा, मैं गलत हो जाऊंगा, ठीक है। ऐसा जो कार्य करते हैं ये जो चीज़ होती है वो होती है सोशल कंडीशनिंग, ठीक है। ऐसा जो कार्य करती हैं सबसे ज़्यादा, सबसे खतरनाक रूप से जो ये चीज़ें जो कार्य करती हैं सोशल कंडीशनिंग का, वो है आपका समाज, वो आपका धर्म, कहीं ना कहीं सभ्यताएँ, संस्कृतियाँ, ये सारी चीज़ें आपका सोशल कंडीशनिंग बहुत ज़बरदस्त तरीके से करती हैं। जैसे इसका एक उदाहरण लेके हम बात करें, women condition in Indian society, भारतीय समाज में महिलाओं की स्थिति पे बात करें। देखिए, उसको मतलब शुरू से ही सिखाया जाता है, उसको शुरू से ही घर में सिखाया जाता है, वो खुश नहीं है घर में रहते हुए, लेकिन फिर भी उसको सिखाया जाता है कि आपको घर में रहना है और यही आपके लिए सही है, धर्म यही सिखाता है, आपको ऐसे कपड़े पहनने हैं, घर से बाहर नहीं निकलना है। देखिए, उनके जीवन में खुशहाली जैसा, नयापन जैसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। घर के सारे काम करती हैं, उसके बावजूद उनकी घर की जो बेसिक आय है, जो घरेलू इनकम होती है, उसमें भी उनकी हिस्सेदारी नहीं होती, उन उसमें भी उनको क्रेडिट नहीं दिया जा सकता, नहीं दिया जाता, सॉरी, नहीं दिया जाता है घरों में कि हाँ, जबकि काम तो काम है ना, मतलब मान के चलो पति या कोई इंसान है वो बाहर जाके काम करता है, महिला भी तो घर में बहुत सारा काम करती है, लेकिन उसको उसके काम को काम नहीं माना जाता। बाहर जब जाके लोग अ, काम करते हैं उसी की इकोनॉमिक वैल्यू लगाई जाती है, उसको आर्थिक रूप से काम माना जाता है, लेकिन घर वाले काम को कोई काम ही नहीं माना जाता, ठीक है। ऐसा मतलब ऐसा होने के बावजूद भारत में जो नारी की मतलब जो नारी है उसके मन में बचपन से ही मतलब सोशल कंडीशनिंग उसकी इतनी बढ़िया तरीके से की गई है, इतना बढ़िया तरीके से मतलब उसके मन में ऐसे विचार बिठाए गए हैं बचपन से ही कि उसको लगता है कि ये जो सब हो रहा है कि मैं घर से बाहर ना निकलूं, मैं पढ़ाई लिखाई ऐसे काम ना करूँ, मेरा काम सिर्फ किचन तक है, केवल खाना बनाना है, ये सब। तो उसको लगने लग जाता है बहुत सारी स्त्रियों को कि कहीं ना कहीं यही मेरे हित में है, यही मेरे लिए बेटर है। उनको डरा के रखा जाता है कहीं ना कहीं, उनको समझाया जाता है कि नारी नारी के मतलब एक स्त्री के सबसे बड़े सद्गुण क्या हैं, उसके मुख्य गुण क्या होने चाहिए, त्याग, श्रेष्ठ, श्रेष्ठता, मतलब कि नारी के अंदर त्याग होना चाहिए, ममता होनी चाहिए, ये सब सारी चीज़ें। खाना सबसे लास्ट में खाएगी घर में, मतलब सारा लो, सारे लोग घर का खाना खा लेंगे जब जाके। तो ये चीज़ें ना बचपन से ही लड़की के मन में बिठाई जाती है और उस लड़की को कोई समझाने की बड़े होने के बाद कोशिश भी करे ना तो वो नहीं समझती। वो कहती हैं कि हमारे घर में ये लड़ाई लड़ाई करवाना चाहता है या हमारे घर में प्रॉब्लम पैदा करना चाहता है और मुझे भड़का रहा है कहीं ना कहीं, और वो कहीं ना कहीं उसका विरोध कर विरोध कर देती हैं। जबकि ये बात पढ़े लिखे लोग बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, मतलब सभी लोग जानते हैं कि कहीं ना कहीं उनकी बचपन से ही सोशल कंडीशनिंग इतनी ज़बरदस्त तरीके से की जा की गई है कि लड़की एक उस दायरे से निकल के, घर के दायरे से निकल के सोच ही नहीं सकती। समझ रहे हो?
अर्थात कहने का मतलब ये है कि मतलब बचपन से उसको जिस चीज़ के लिए सोचने के लिए मजबूर किया गया था, उसको देखिए स्वतंत्र विचार रखने के लिए आज़ादी नहीं थी उसको। स्वतंत्र विचार वो रखे, ये आज़ादी उसको बिल्कुल नहीं थी। उसको एक पर्टिकुलर वे में एक डायरेक्शन तय कर दिया गया था कि आपको इसी डायरेक्शन में सोचना है। जैसे कि आपको कपड़े कैसे पहनने हैं, किससे अदब से बात करनी है, ठीक है, किचन में खाना बनाना है कि कैसे अच्छा टेस्टी खाना बनेगा, पिताजी के लिए मतलब कैसे सामने व्यवहार करना है, माताजी के सामने कैसा, बाहर के लोगों के सामने किस तरीके से रहना है, ये सारी चीज़ बचपन से बस लड़की इसी पे ध्यान देने में लग जाती है, ना कि अपनी अपनी जो आकांक्षा है, जो महत्वाकांक्षा है, उन पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देती। तो ये सारा का सारा जो कमाल है, ये सोशल कंडीशनिंग का है। सोशल कंडीशनिंग देखिए बड़ी बड़ी कंपनियाँ और ये जितनी मल्टीनेशनल कंपनियाँ और ये सब हैं, ये क्या है कि एक बहुत बड़ा प्रॉफिट कमाती हैं, उसका एक छोटा सा हिस्सा अपने वर्कर्स को भी देती रहती हैं, ताकि उनको ऐसा महसूस ना हो, ठीक है, उनके अंदर शांति बनी रहे। तो ये मतलब कहीं ना कहीं ठीक है, सोशल कंडीशनिंग एक बेटर तरीका है किसी भी चीज़ का समाजीकरण करने के लिए, ठीक है। तो तो और देखिए जैसे हम भारत के बारे में बात करें तो भारत के बारे में कहीं ना कहीं सोशल कंडीशनिंग सबसे ज़्यादा होती है, उच्चतर स्तर पे होती है, चाहे वो बच्चा हो, स्त्री हो, ठीक है। जो मैच्योर लोग होते हैं वो सोशल कंडीशनिंग करते हैं हमेशा। जैसे बच्चा है भारत में, भारत में बच्चे को क्या सिखाया जाता है बचपन से? भारत में बच्चे को सिखाया जाता है कि संस्कारी बच्चा, बेटा कोई भी आएगा पैर छूने हैं, ये हैं, उसकी मतलब ये इच्छा नहीं है कि वो मतलब अपने मन से क्या सोचता है, आदर निकलता है नहीं निकलता, लेकिन बच्चे पर दबाव बनाया जाता है, उसकी सोशल कंडीशनिंग की ईश्वर खुश खुश होंगे बचपन में, ये सारी चीज़ें उसको समझाई जाती हैं। तो देखिए अच्छा, भारत में संस्कारी बच्चा बनाने पर जोर दिया जाता है। संस्कारी बच्चा कौन है? संस्कारी बच्चा वही है जो विरोध ना करे, माँ बाप जो कहें उसी की उनकी सारी बात मान ले, ठीक है, एक गुड बॉय की इमेज, ठीक है। और देखिए जिस समाज में ऐसे संस्कारी बच्चे होंगे जिनमें विद्रोह का भाव बचपन से ही दबा दिया गया है कि मतलब नहीं तुम्हें किसी भी चीज़ का विरोध नहीं करना है, इन चीज़ों को मान लेना है, जो पिताजी कह रहे हैं वही सही है, तो उस समाज में देखिए क्रांतियां तो नहीं होंगी। और भारत के इतिहास में क्रांतियां नहीं हुई हैं। क्यों? क्योंकि भारत एक संस्कार प्रधान देश है और शुरू से ही उनको सिखाया गया कि आपको विद्रोह नहीं करना है, विरोधी स्वभाव का नहीं बनना है। अब हम आते हैं देखिए <clears throat> सोशल कंट्रोल का जो दूसरा तरीका है उसके ऊपर। सोशल कंट्रोल का जो दूसरा तरीका है वो है पुरस्कार और दंड का विधान, प्राइज अवार्ड, प्राइज या अवार्ड या पनिशमेंट। देखिए प्राइज मिलना, एक पुरस्कार मिलना, पुरस्कार मिलने का ये मतलब तो बिल्कुल नहीं है। सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं कि वो इंसान मतलब सबसे अच्छा है, और पनिशमेंट मिलने का मतलब भी ये नहीं है कि वो इंसान बुरा है इसलिए उसको पनिशमेंट मिल रहा है।
पुरस्कार मिलने का सीधा सा मतलब और दंड मिलने का सीधा सा मतलब इससे है कि जो व्यवस्था है वहाँ पे, जो सोशल सिस्टम है, वो जो वहाँ पे व्यवस्था है उसके हिसाब से उस इंसान ने अपने आप को किस तरीके से अनुकूलित किया है, किस तरीके से उस Society के नियम, उस रूल्स को, उस व्यवस्था के जो नियम कानून है, जिस रास्ते पे व्यवस्था चलना चाहती है, उन नियमों के आधार पे अपने आप को किस तरीके से ढाला है। जिसने ज़्यादा बेटर तरीके से अपने आप को ढाल लिया है उसको मिलेगा प्राइज या अवार्ड, और जिसने उसके खिलाफ खड़ा होगा उसको मिलता है पनिशमेंट। ठीक है, तो एक चीज़ तो आपको क्लियर हो गई होगी कि प्राइज मिलना या अवार्ड मिलने का ये मतलब बिल्कुल नहीं है आपको पुरस्कार मिला है कि आप मतलब कि बहुत ज़्यादा अच्छे हैं या और आपको दंड मिला है तो आप बुरे हैं, ये बिल्कुल नहीं है। देखिए, सबसे पहले इस धारणा को अपने मन से खारिज कर दें। बस सिंपल मतलब है कि आपने जिस चीज़ की वहाँ डिमांड है उस चीज़ को अपने अंदर ज़्यादा अच्छे तरीके से बसा लिया, इसीलिए आपको प्राइज मिला, और सबसे बेटर तरीके से आप उसके हिसाब से अनुकूलित कर लिया अपने आप को। क्योंकि अगर देखिए पनिशमेंट के हिसाब से अगर माना जाए कि ये लोग पनिशमेंट जिनको मिलता है वो हमेशा बुरे ही लोग होते हैं, तो ये तो बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि पनिशमेंट तो न्यूटन, गैलीलियो, ब्रूनो और सोक्रेट्स सभी को मिला है। ठीक है, देखिए न्यूटन्स का समाज में अपने उसने बाइबल का विरोध किया था, उनके समाज में खूब भरसक विरोध हुआ था। ठीक है, गैलीलियो को तो मतलब समाज से क्या मतलब वहाँ की जो व्यवस्था थी, जब प्रश्न उठाए थे गैलीलियो ने, नई नई खोजें की थी, तो चर्च को कहीं ना कहीं चुभे थे और उन्हें ईश्वर से मतलब वहाँ की जो व्यवस्था थी उससे माफ़ी मांगने मांगनी पड़ी थी। ठीक है, हालाँकि उन्होंने जो माफ़ी मांगी थी वो इतनी मतलब इस तरीके से नहीं थी कि वो सीधा सीधा झुक गए हैं, लेकिन हाँ इतना था कि उन्होंने कहा था कि मेरे अगर विचारों से किसी को ठेस पहुँची है तो मैं माफ़ी माँगता हूँ, लेकिन मेरे जो विचार थे पहले थे आज भी वही विचार हैं, उन्होंने ये कहा था। ब्रूनो ब्रूनो ने तो मतलब प्रश्न उठाए थे, उसने कहा था कि प्रकृति ईश्वर का ही रूप है, समझ रहे हो, और व्यक्ति का पुनर्जन्म होता है, उनका ये था। जबकि इस्लाम और आपका यहूदी और ईसाइयत इस सब इन सब बातों को नहीं मानते। और ब्रूनो को इसके लिए ईसाई वहाँ पे जो चर्च थी उसने वहाँ पे उनको सात साल की सजा दी थी। जब वो सात साल बाद बाहर आए तो उनसे पूछा गया कि आपके विचार बदल चुके हैं, क्योंकि उनका मानना था कि ईश्वर एक है और ईश्वर अलग है, मतलब ईसाइयत के अपने वो थे, ठीक है, उसके हिसाब उनके अपोजिट बात की थी ब्रूनो ने। तो जब वो बाहर आए तो उनसे पूछा गया कि क्या आपके विचार बदल चुके हैं, तो ब्रूनो कहता है नहीं, मेरे विचार अभी भी वही है जो पहले थे। तो देखिए चर्च ने उसको सजा दी थी और उनको सूली पर लटका के जिंदा जला दिया गया था, ठीक है, बीच चौराहे पर।
और देखिए सुकरात हैं। सुकरात मतलब एक बताएँ तो अगर सुकरात एक बहुत ही मतलब बहुत ही स्मार्ट आदमी था, मतलब दिमाग इतना मतलब मॉडर्न सोचने वाला इंसान शायद ही समाज में उस सदी में हुआ हो। अगर भारत में इसके कॉन्टेक्स्ट में अगर किसी को देखें तो कबीरदास उस लेवल के विचारक लगते हैं, नजर आते हैं साफ साफ। ठीक है, सुकरात दिखने में थोड़े भद्दे थे, मतलब कितने मतलब खूबसूरत नहीं थे, कहने का मतलब ये है। और वहाँ के जो युवा थे, युवाओं के ऊपर उनका बहुत ही ज़्यादा प्रभाव था, क्योंकि सुकरात हमेशा तार्किक बातें किया किया करते थे। फिर बहुदेववाद का कि ईश्वर बहुत सारे हैं, इस बात का उन्होंने विरोध किया। तो इससे क्या था, जो ग्रीस और एथेंस वाले जो लोग थे वो उनसे नाराज हो गए और वहाँ की जो न्यायपालिका थी उन्होंने उसको जहर का प्याला पीने के लिए दे दिया। उनकी रिव्यू पिटीशन हुई, वहाँ पे दोबारा से वो गई गई, उनको सजा मिली। उनका एक शिष्य था प्लूटो। प्लूटो ने उनको मतलब जब वो कालकोठरी में बंद थे तो पूरा पूरा इंतजाम कर दिया था उनके लिए कि वो मतलब वहाँ से भाग जाएं, वहाँ से चले जाएं। ठीक है, लेकिन सुकरात ने मना कर दिया। सुकरात ने कहा नहीं, मैं तो चला जाऊंगा, मेरा शरीर तो चला जाएगा, लेकिन मेरे विचार मर जाएंगे अगर मैं यहाँ से भाग गया तो। तो सुकरात ने मतलब यही है कि वहीं पर रह के प्राण त्याग दिए। ठीक है, तो इन सारे एग्जाम्पल से आपको ये तो क्लियर हो गया होगा कि ये जो प्राइज और पनिशमेंट है, ये जो ये है, ये डिपेंड करती है सोशल सिस्टम पे कि आपकी सामाजिक व्यवस्था उस समय कौन से विचारों को ज़्यादा महत्व देती है। ठीक है, यही होता है सरकार में, गवर्नमेंट में। देखिए, कोई गवर्नमेंट अगर न्यायप्रिय है, मतलब लोकतांत्रिक गवर्नमेंट है, तो वहाँ पे क्या है, नए नवीन विचार, लोकतांत्रिक विचारों को बढ़ावा मिलेगा। उसके ऊपर लिखने वाले जो पत्रकार हैं, जो भी मीडिया कर्मी हैं, उन सबको मतलब इनाम मिलेगा। वहीं पे कहीं तानाशाही सरकार है अगर वहाँ पे कहीं पे, और तानाशाही सरकार में अगर कोई लोकतंत्र की बात करे और मतलब कहीं ना कहीं वो नए नए विचार, ठीक है, इन सब की बात करेगा तो उसको पनिशमेंट मिलेगा वहाँ पे जाके। ठीक है, तो ये तानाशाही उसमें होगा। तो ये डिपेंड करेगा वहाँ की कि आपको सोशल सिस्टम कैसा है, सामाजिक व्यवस्था वहाँ पे कैसी है। तो दंड और पुरस्कार का जो विधान है वो सीधा सीधा अच्छे या बुरे को तो बिल्कुल नहीं बताता है, ये डिपेंड करेगा वहाँ की व्यवस्था के ऊपर। क्यों? क्योंकि यही विचार मतलब उसकी व्यवस्था को मेंटेन करेंगे। ठीक है, जो जो जैसी व्यवस्था है उसको मेंटेन करने के लिए एक पर्टिकुलर विचार चाहिए, उसके संबंधित जो विचार हैं उन्हीं को वो गवर्नमेंट या व्यवस्था है उन्हीं को बढ़ावा देगी। तो अपने आप को मेंटेन करने के लिए वो Society उन्हीं विचारों को दंड या पुरस्कार उसी के आधार पर देती है। ठीक है, अब जैसे हम और एग्जाम्पल लें, अब हम बात करें जैसे कि बुरखा, बुरखा पहनते हैं, जैसे मुस्लिम समुदाय की जो महिलाएं हैं बुरखा पहनती हैं। अगर वो बुरखा आप किसी मुस्लिम कंट्री में पहन रहे हैं जहाँ पे मुस्लिम डोमिनेट कंट्री है या फिर गल्फ कंट्रीज में पहन रहे हैं, तो वहाँ पे उसका मतलब बहुत ही बचपन से अगर कोई लड़की जैसे बुरखा पहन रही है और बड़ी होके वो मतलब पूरी तरीके से इस्लाम को फॉलो कर रही है, जो कुछ भी उसमें लिखा हुआ है उनको फॉलो कर रही है, तो वो मतलब कि गल्फ कंट्री या मुस्लिम बहुल कंट्रीज़ में या उनके धर्म को मानने वालों की नज़र में बहुत ही मतलब सभ्य, बहुत ही अच्छी, सुसंगत, मतलब बहुत अच्छी लड़की है। लेकिन वहीं पे अगर वो लड़की बुर्का पहन के यूरोप में वो करे तो बहुत सारे देखिए यूरोप के देशेस में सैंक्शन है बुर्का पहनने पे, बुर्का आप नहीं पहन सकते। तो वहीं पे उसके लिए मतलब कहीं ना कहीं दंड का विधान हो जाएगा और वहीं पे वो उस स्त्री को पुरस्कृत किया जाएगा दूसरी तरफ। ठीक है, ये Society पे डिपेंड करेगा। वहीं जैसे गांव और शहर का अंतर है, अगर देखिए मॉडर्न ड्रेसेस कोई लड़की शहर में पहन के घूम रही है तो उसको लोग फैशन सेंस कहेंगे, वाह क्या फैशन सेंस है उसका। लेकिन वहीं अगर मॉडर्न ड्रेसेस कोई लड़की या कोई महिला गांव में पहनती है तो कहीं ना कहीं उस पर मतलब भद्दी टिप्पणियाँ की जाएंगी कि ये क्या पहना हुआ है, हमारी संस्कृति को वो दे खराब कर रही है, इन सब के बारे में बात की जाएगी। तो ये सारी चीज़ किस चीज़ पर डिपेंड करेगी? ये समाज पर डिपेंड करेगी, वहाँ की व्यवस्था पर डिपेंड करेगी। शहरी व्यवस्था अलग है, गाँव की अलग है व्यवस्था, ठीक है, तो इन पर डिपेंड करेगी। तो अब हम चलते हैं, आपका अगला टॉपिक है ये आपका, ये है आपका ETHICS. देखिए अब हम जानते हैं, इतना सब समझने के बाद हमें एक चीज़ समझ में आ गई कि ETHICS आखिर है क्या। Society अगर हमने समझ ली, ठीक है, तो हम आसानी से समझ सकते हैं कि ETHICS क्या है, नैतिकता आखिर है क्या। तो बात करते हैं नैतिकता क्या है। तो देखिए सामाजिक व्यवस्था हम समझ चुके हैं। तो देखिए नैतिकता क्या है? नैतिकता एक ऐसी व्यवस्था है जो किसी समाज के सदस्यों के लिए वहाँ के जो नैतिक मूल्य हैं और आचरण है, ठीक है, के प्रतिमानों का निर्धारण करे। नहीं समझे? देखिए नैतिकता क्या कहती है? नैतिकता कहती है कि किसी समाज के जो नैतिक मूल्य हैं और वहाँ पे जो उच्च आदर्श हैं, जो उनका आचरण है, उसके जो प्रतिमान, उसके जो norms हैं, ठीक है, उन सब का जो निर्धारण करे उसे कहते हैं नैतिकता। ठीक है, ये क्या है कि ये प्रयास करेगी कि समाज के जो सभी सदस्य हैं उनका जो व्यवहार है, समाज के सभी सदस्य का जो व्यवहार है वो उस Society में रहने वाले लोगों का जो व्यवहार है, उनका जो आचरण है वहाँ उस समाज के मूल्य और प्रतिमानों के आधार पर होना चाहिए। तो देखिए मैं सिंपल तरीके से समझाता हूँ। देखिए नैतिकता क्या है? नैतिकता ETHICS जो है ये क्या करेगी आपको, कोई Society है मान के चलो, उस Society की कुछ moral values हैं, उन moral values उन moral values को सभी को फॉलो करना है। और दूसरा, उस Society में रहने के लिए आपको किस तरीके का आचरण होना चाहिए उसको फॉलो करना है। ठीक है, उसके कुछ प्रतिमान बना दिए गए हैं, मतलब कि एक पैमाना निर्धारित कर, कर दिया गया है कि अगर आपको इस Society में रहना है तो आपको ये ये moral values होनी चाहिए और आपका जो आचरण है, आपका जो कंडक्ट है वो इस तरीके का होना चाहिए। यही ETHICS है। ठीक है, यही नैतिकता है कि आप Society के हिसाब से बिहेव करें, जैसी Society है आप वहाँ पे ऐसा ही बिहेव करें, आपकी वैल्यू जैसी होनी चाहिए, आपका आचरण उसी के अनुरूप होना चाहिए। अगर आप एक सिविल सर्वेंट हैं और आप उस सिस्टम में घुस चुके हैं तो आपकी वैल्यूज एक सिविल सर्वेंट वाली होनी चाहिए, आपका आचरण भी उसी के तरीके का होना चाहिए। ठीक है, आप एक कलाकार हैं तो आपकी वैल्यूज अलग होंगी, आपका आचरण अलग तरीके का होगा।
समझ रहे हो? वर्कर हैं, आप किसी के वहाँ पे काम करते हैं, जैसे किसी कंपनी में, तो आपका वैल्यूज अलग होंगी आपकी पूरी तरीके से, ठीक है। तो यही सब है। तो अगला टॉपिक हम जिस पे बात करते हैं, तो मैं समझता हूँ आप नैतिकता समझ में आ गया होगा। Society से देखिए, हमने Society से शुरू किया था क्योंकि पहले हमें समाज को समझना जरूरी था। समाज किस तरीके से किसी इंसान को नैतिक अनैतिक बनने का मौका देता है, ठीक है। SOCIALISATION किस तरीके से होता है, जब समाज में वो ढल जाता है तो कौन सी चीज़ें हैं नैतिकता बनती है, वही नैतिकता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं ETHICS और morality के बारे में। तो देखिए, देखते हैं ethics वर्सेस morality. देखिए, ETHICS जो है आपका एक ग्रीक शब्द इथिका से लिया गया है, जिसका मतलब इथोस, इथोस मतलब कि रीति रिवाज। वहीं पे morality की बात करें तो morality एक लैटिन शब्द है जो कि निकला है मॉस या मॉरस से, ठीक है। इसका मतलब भी होता है रीति ही रिवाज, रीति रिवाज ही होता है, ठीक है। अब देखिए इनके बीच में बेसिक डिफरेंस क्या है, हम सबसे पहले वो देखते हैं। ETHICS क्या होता है, देखिए ETHICS फैक्चुअल है। सबसे पहले आपको बता दूं ETHICS क्या है, ETHICS फैक्चुअल है, मतलब कि नियम है। ETHICS का हिंदी मीनिंग है यहाँ पे नीति शास्त्र और morality का मतलब है नैतिकता। ये क्या है, ETHICS के नियम जो है वो फिक्स हैं। जैसे किसी ऑफिस के नियम फिक्स होते हैं कि आपको इतने बजे आना है और आपको इसी। नैतिकता क्या है, नैतिकता पर्सनल ओपिनियन होता है, ठीक है। नैतिकता आपकी अपनी है, कोई नियम नहीं है ये, ठीक है, ये फैक्ट नहीं है, बदल सकती है आपकी। लेकिन ऑफिस के नियम नहीं बदलते ना, वो तो हेड हेड बदलेगा तभी बदलेगा, अपने हिसाब से आप नहीं बदल सकते। लेकिन morality आपकी नैतिकता बदल सकती है, नीति शास्त्र नहीं। नीति शास्त्र जो नियम है, जो फैक्ट है, ये ऑब्जेक्टिव है, या तो है या नहीं है। जबकि ये क्या है, ये सब्जेक्टिविटी है इसकी, ये आत्मनिष्ठ है, मतलब कि अंदर से सोच के आपको क्या विचार आप आ रहा है, करना चाहिए नहीं करना चाहिए, उसके बारे में आपके विचार कैसे हैं। ये morality सब्जेक्टिविटी के आधार पर चलती है, जैसे आपको कोई काम करना है या नहीं करना है, ये आप इसका आत्मनिष्ठता के साथ अपने अंदर से इसका जवाब देंगे। लेकिन अगर आपको ऑफिस पहुंचना है तो ये ऑब्जेक्टिविटी है, या तो पहुंचना है टाइम पे या नहीं पहुंचना है, ठीक है। ये सटीक है, एकदम से फिक्स है, ठीक है। ये क्या है, फॉलो बाय एक्सटर्नल प्रेशर। ये आपको इंस्टीट्यूशन, संस्था के जो इंस्ट्रक्शंस हैं उनको फॉलो करना पड़ेगा। वहाँ का नीति शास्त्र अगर ये कहता है तो वही करना पड़ेगा। मान के चलो ऑफिस है, ऑफिस में क्या है, नौ बजे आपको पहुंचना है, बारह बजे आपकी छुट्टी हो गई, आपको एक बजे तक का रेस्ट मिला, एक बजे से फिर आपको पाँच बजे काम करना है। ये अगर इस हिसाब से अगर आप काम कर रहे हैं तो वहाँ का जो नीति विधान है उस ऑफिस का या इंस्टीट्यूशन का या उस Society का, उसके हिसाब से आप काम कर रहे हैं तो वो आपकी ETHICS है, वो आपका नीति शास्त्र है, नीति शास्त्र के अंदर आएगा। लेकिन वहीं पे आप ऑफिस जाते हैं, टाइम पे पहुंच गए आप, ये आपका नीति शास्त्र है, लेकिन ऑफिस में जाके आपको काम करना है नौ से बारह, आप बैठे हुए हैं, बॉस को तो लग रहा है आप जो और आप उस ऑफिस के जो ETHICS हैं कि आपको नौ बजे आना है, बारह बजे तक लगातार काम करना है, उनको तो आप फॉलो कर रहे हो, लेकिन आप काम नहीं कर रहे, बैठे हो चुपचाप चुपके से फ़ोन में लगे हुए हो, गप कर रहे हो, व्हाट्सअप कर रहे हो या चैट कर रहे हो किसी से भी, इस तरह की वो कर रहे हो, तो वो कहीं ना कहीं आपकी morality है। ये मॉरल नहीं है, आप morality के खिलाफ है ये चीज़, ठीक है। तो ETHICS और morality में इतना ही डिफरेंस है कि ETHICS किसी इंस्टीट्यूशन या कोई संस्था या फैक्ट जिसके पहले से चले आ रहे हैं उन नियमों को फॉलो करना है हमें, जबकि morality हमारी अंदर की आवाज़ होती है कि हमें करना है नहीं करना, कि हम अपनी तरफ से कितने मॉरल हैं, ठीक है। ETHICS देखो किसी की भी हो सकती है, जैसे चोर है कोई, चोरी करना कहीं ना कहीं अनएथिकल तो है, ठीक है, चोरी करना अनएथिकल है, लेकिन अगर वो चोर है और वो मर्डर भी कर दे, जैसे जैसे चोर है कोई चोरी करने गया, उसने चो, चोरी की, उसके बाद उसने उसका मर्डर भी कर दिया, तो ये कहीं ना कहीं उसकी morality भी नहीं थी। चोर भी देखिए नैतिक होते हैं, चोर भी कहीं ना कहीं काम तो अनएथिकल है, वो गलत कार्य कर रहा है क्योंकि उसका दंड बना हुआ है उसके लिए, दंड विधान है उसके लिए, लेकिन चोर बिना बिना मर्डर किए भी तो वो चोरी कर सकता था ना, तो कहीं ना कहीं morality नैतिकता वही है कि अगर वो उसका मर्डर करे ना करे, ये उसकी नैतिकता पे आ जाती है बात, ठीक है। तो अब देखिए हम कुछ ऐसी कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं जिससे हमें नैतिकता और नीति शास्त्र के बीच का डिफरेंस साफ नजर आ जाए। देखिए कोई एक ऐसी सिचुएशन जिसमें इंसान एथिकल भी है और मॉरल भी है। मान के चलो कि कोई इंसान है, वो ऑफिस जाता है, ठीक है, वहाँ पे टाइम पे पहुँचता है वो इंसान और टाइम पे घर आता है, जो बॉस कहता है वो काम करता है, उसी हिसाब से रहता है, तो कहीं ना कहीं वो इंसान एथिकल है। लेकिन वहीं पे दूसरा इंसान, वहीं पे वो इंसान अगर ऑफिस तो टाइम पे जाए, जैसा बॉस कहे ऐसा भी करे, लेकिन जो काम वास्तव में उसको दिया गया है उसको ना करके अपने पर्सनल कामों को करे, गप लड़ाए ऑफिस में बैठ के, कुछ गलत हरकतें करे, काम खराब करे, मन नहीं लग रहा काम में तो मतलब कि ऐसे ही कुछ भी करने में लगा हुआ है, अपना बस टाइम पूरा कर रहा है, पूरी ईमानदारी के साथ उस मेहनत को नहीं कर रहा है, तो वो कहीं कहीं उसकी morality नहीं है। दूसरा, ऐसी कोई कंडीशन जहाँ पे इंसान एथिकल तो है, राइट है, मतलब एथिकल है, रॉन्ग मतलब डब्लू, मॉरल नहीं है, तो ऐसी सिचुएशन मैंने अभी बताई थी कि कोई जैसे चोर है, जैसे आप बात कर लो, तो देखो कहीं ना कहीं चोरी करना दोनों ही दोनों ही मामलों में गलत है। सॉरी, इसका हम लेते हैं, तो देखिए इसका थोड़ा दूसरा एग्जाम्पल ले, ले लेते हैं जिससे कि आसानी समझ में आए। देखिए कोई चोर है, अगर वो चोरी कर रहा है, कहीं ना कहीं अनएथिकल तो है ही, वो एथिकल नहीं है, इसीलिए ठीक है अनएथिकल नहीं है, लेकिन अगर वो मर्डर भी कर दे साथ में तो वो तो उसकी morality खत्म हो गई। कुछ चोर मतलब ठीक है ईमानदार होते हैं, मतलब जैसे चोरी करना है उनको बस चोरी ही की, चुपचाप लेके आ गए। हाँ चोर अनएथिकल तो था लेकिन मॉरल चोर था, मतलब कि मॉरल था, नैतिक था कहीं ना कहीं, उसने मतलब ऐसा हार्म किसी को नहीं पहुंचाया, अपनी ईमानदारी से उसको पैसे दे दिए, वो चला गया। गलत तो दोनों ही है, लेकिन एक एग्जाम्पल ऐसा ही सेट करना पड़ेगा। देखो हमें वहीं हम दूसरी बात करें कि कोई इंसान अनएथिकल भी है और वो मॉरल भी नहीं है, इसका एग्जाम्पल अगर हम देखें तो अब देखिए चलते हैं, मान के चलो कोई डॉक्टर है जैसे, ठीक है, तो डॉक्टर के पास कोई केस आया है और वो इंसान मतलब सामने वाला जो पेशेंट है वो ऐसी बीमारी, लाइलाज बीमारी से पीड़ित है और वो कहता है डॉक्टर से कि मुझे यूथेनेसिया दे दो, मतलब कि मुझे इच्छा मृत्यु दे दो। तो देखिए उसके जो मेडिकल के ETHICS हैं, ठीक है, चिकित्सक विज्ञान के जो ETHICS हैं वो कहते हैं कि नहीं, आप यूथेनेसिया ऐसे नहीं दे सकते, ठीक है। तो आपको मेडिकल ETHICS को आप मान रहे हो तो ये मतलब एथिकल हो गया आपका, ETHICS है। और कहीं ना कहीं लेकिन वो इंसान आप देख रहे हो कि बहुत ज़्यादा परेशान है और आप उसको इच्छा मृत्यु नहीं दे सकते। आप देख रहे हो कि मतलब उसका घर बर्बाद हो रहा, होता जा रहा है, सारा का सारा पैसा जो उसके बच्चे या जो बीवी है जो कमा रहे हैं वो सारा का सारा पैसा उसी की बीमारी के ऊपर लग जा रहा है, वो गिड़गिड़ा रहा है आपके सामने और आप उसको इच्छा मृत्यु नहीं दे रहे हो, तो कहीं ना कहीं ये आप मॉरल नहीं हो। मतलब आप मेडिकल साइंस के जो ETHICS हैं, जो नीति है, नीति शास्त्र है, उनको तो आप फॉलो कर रहे हो, लेकिन ये कहीं ना कहीं अगर आप देख रहे हो कि बहुत ज़्यादा परेशानी है, अंदर से आवाज़ आ रही है कि हाँ इसको यार इच्छा मृत्यु दे ही दे, देता हूँ क्योंकि ये इसकी परेशानियाँ, उसके परिवार की परेशानियाँ दूर हो जाएंगी, तो अगर आप ऐसा कर देते हैं तो आप मॉरल हैं, एथिकल भी, अनएथिकल तो हो गए, लेकिन आप वहाँ पे ETHICS के हिसाब से तो आपने गलत कर दिया अगर उसको इच्छा मृत्यु देते हैं, और लेकिन आप मॉरल हो गए वहाँ पे। अगर आप ऐसा करते हैं कि आप उसको इच्छा मृत्यु नहीं देते और आपको दिख रहा है कि उसका घर बर्बाद हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, तो आप यहाँ पे मॉरल नहीं हैं। हाँ, क्यों? क्योंकि आपने ETHICS के नियम को फॉलो किया है, ठीक है। क्यों? क्योंकि मेडिकल ETHICS कहता है कि आपको इच्छा मृत्यु नहीं देनी है, आपको ऐसी किसी की जान नहीं लेनी है, कोशिश करनी है अंतिम उस स्टेप, अंतिम बिल्कुल मतलब लास्ट तक जाना है कि आप किसको बचा सकते हैं कि नहीं, ठीक है। तो यही डिफरेंस है देखिए ETHICS और morality में। आप दोनों के बीच का डिफरेंस समझ गए होंगे और आप ऐसे एग्जाम्पल बनाइए, ठीक है, तो आपको समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों ETHICS है ये, इसमें ऐसे ही पढ़ना होगा यार, हमें ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम्पल लेने होंगे। देखिए थोड़ा मैं समझाने की कोशिश आपको पूरी पूरी कर रहा हूँ और जैसे जैसे आगे बढ़ेगा हमें इसमें और इंटरेस्ट पैदा होता जाएगा। ETHICS का पूरा कोर्स हमारे चैनल पे अवेलेबल होगा, डेली एक LECTURE में ETHICS का अपलोड करूँगा। बने रहें शिक्षा एजुकेशन के साथ। नमस्कार दोस्तों।